सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS BSc NURSING 2022 के बारे में। तो AIIMS BSc NURSING 2022 के रिगार्डिंग बहुत से बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं कि सिलेबस क्या है, इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या करें, कट ऑफ कितनी जाती है, category wise cut off and all India rank cut off. And ये तो बोलते हैं कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तो हमें पता है कि कहाँ से करनी है, बट जीके कहाँ से करें। तो इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर होंगे। ये प्रोस्पेक्टस है 2021 का, अभी 2021 का एग्ज़ाम दिसंबर में ही हुआ है, तभी ये प्रोस्पेक्टस आया था। तो कुछ ज़्यादा चेंजेस तो इसमें आपके होंगे नहीं, बस आपके जब फॉर्म डेट हैं वो चीज़ें चेंज कर दी जाएंगी। बस यहाँ पे आपको सारे एम्स पता होने चाहिए कि आपके कितने एम्स हैं, कहाँ कहाँ पे कौन कौन से कोर्सेज़ हैं। बीएससी नर्सिंग वाले सिर्फ बीएससी नर्सिंग कोर्सेज़ देखेंगे और जो पैरामेडिकल वाले हैं वो पैरामेडिकल के कोर्सेज़ देखेंगे। तो बेसिकली पैरामेडिकल के कोर्सेज़ तो ज़्यादा हैं। यहाँ पे आपको फ़ी बता रखी है कि ओबीसी की फ़ी कितनी है और जनरल की फ़ी कितनी है। ये आपकी एप्लीकेशन फ़ी है, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरते हो ना, फाइनल रजिस्ट्रेशन करते हो, उसकी फ़ी है। देन यहाँ पे आपको इंट्रोडक्शन मिल जाएगा। देन यहाँ पे आपको मेन चीज़ जो देखनी है वो देखनी है कि एम्स में कौन कौन से कोर्सेज़ हैं। तो ये बी पैरामेडिकल वालों के लिए है, पैरामेडिकल वाले देख सकते हैं कोर्सेज़। एंड अगर आपको ये प्रोस्पेक्टस देखना है तो आप इजीली telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। telegram channel पे ये पहले से फाइल सेक्शन में जाना, वहाँ पे मिल जाएगा। बेसिकली हम किस चीज़ की बात कर रहे थे कि बीएससी नर्सिंग के कितने कॉलेज हैं, तो यहाँ पे देखना नौ, नौ टोटल यहाँ पे दे रखे हैं, पर तीन एम्स और ऐड हुए हैं जिसमें भटिंडा है, कल्याणी है और आपका गोरखपुर है। तो आपके पूरे, अ, बारह एम्स हैं, तो बारह एम्स में नर्सिंग है, तो सीट जो है वो एट हंड्रेड प्लस है। सो, अब बात करते हैं कि आपको सिलेबस कौन सा करना है और आपको कितने नंबर चाहिए कि आप टॉप हंड्रेड में या आपकी रैंक कितनी आ जाए कि आपको एक सीट मिल जाए एम्स में। यहाँ पे बता रखा है कि आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और जनरल नॉलेज आएगी। हर, हर मेन सब्जेक्ट से आपके थर्टी थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, थर्टी थर्टी क्वेश्चन आएंगे और आपके जनरल नॉलेज से टेन क्वेश्चन आएंगे। तो बेसिकली फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो कहाँ से करनी है मैंने बता रखा है, बट अभी दोबारा बता देती हूँ कि आपको कहाँ से करना है। जीके में मोस्टली आपकी रीजनिंग आती है। रीजनिंग अगर आपको पता नहीं होगी तो रीजनिंग मेनली बहुत से गवर्नमेंट एग्जाम में जैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो वाली रीजनिंग। एंड देन आपके करंट अफेयर आता है। देन आपके कुछ टॉपिक्स आते हैं लाइक आपको मॉन्यूमेंट्स पूछ लेंगे कि इस जगह पे ये मॉन्यूमेंट्स है, पिछले साल जैसा पूछा गया था वैसा वाला। तो करंट अफेयर उतने ज़्यादा ईयर्स के नहीं करने होते, करंट अफेयर आपको एक दो मंथ पहले के करने होते। तो करंट अफेयर मतलब जीके के लिए आप चिंता मत करो, जीके के लिए एक पीडीएफ मैं प्रोवाइड करा दूँगी telegram channel पे या फिर पेड बैच पे, जो आप इजीली अवेल कर सकते हो। तो जीके के लिए बस उतना कर लेना तो आपका इजीली हो जाएगा। मीन्स आपको पूरी पीडीएफ में अलग-अलग टॉपिक बता दिया जाएगा कि ये टॉपिक कर लो स्पेसिफिकली, फ्री भी मिल, फ्री मिल जाएगी वो जीके की पीडीएफ। तो प्लीज़ जीके के लिए कोई बड़ी सी बुक मत ले आना, अगर ला सकते हो, अगर अफोर्ड कर सकते हो तो ले आना, वरना उस पीडीएफ को कर लोगे तो ईजिली हो जाएगा।
एंड अगर किसी को पी वाई क्यू चाहिए तो आप मुझसे telegram channel पे पी वाई क्यू मांग सकते हो। ये ट्वेंटी वन ईयर के पी वाई क्यू हैं जो आपको ईजिली अवेल कर सकते हो आप टेलीग्राम पे, तो आप पूछ लेना। सो, पिछले साल की बात करें, मीन्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन की बात करें, जब आपको एग्ज़ाम दिसंबर में हुआ था तो बात करें तो आपको you are को सेवन सिक्स फोर तक, मीन्स सेकेंड राउंड तक आपको सेवन सिक्स फोर तक सीट मिली थी। ई डब्ल्यू एस को one six five two, O B C को one two zero eight, S C को two two zero eight, S T को फोर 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 टू। तो टोटल बच्चे जो पहले बुलाए गए थे वो सेवन थाउजेंड समथिंग थे। That's mean दस हज़ार से ज़्यादा बच्चे तो एग्ज़ाम में बैठे ही थे। सो, अगर आप इस बार एम कर रहे हो AIIMS BSC NURSING में सीट लेने की, तो आपको कितनी मार्क्स लाने हैं, कितने क्वेश्चन सॉल्व करके आना होगा और कितने, बेसिकली इस सेक्शन में मैं बताऊंगी कि आपको कितने मार्क्स चाहिए। सो, अगर पिछले बार की इस कट ऑफ को अगर ट्वेंटी ट्वेंटी से मैच करें तो ट्वेंटी ट्वेंटी में जो था आपके ज़्यादा बच्चों को सीट मिली थी, मीन्स इससे बड़ी कट ऑफ पे भी सीट मिली थी, लाइक एट हंड्रेड समथिंग तक से। सो, आपको कितने नंबर लाने होंगे, क्योंकि इस बार जिसके नंबर फोर्टी थे, लाइक मेरे स्टूडेंट्स में बता दूं, जिसके फोर्टी थे उसकी थाउजेंड में रैंक थी, लाइक थाउजेंड ट्वेल्व इलेवन ऐसे में रैंक होगी जिसके फोर्टी नंबर फोर्टी की लाइन में थे। एंड फिफ्टी की लाइन में जो थे वो फाइव हंड्रेड से ऊपर थे। फाइव हंड्रेड से ऊपर मीन्स जिनकी रैंक फाइव हंड्रेड समथिंग थी। तो अगर आप फिफ्टी से ऊपर लाते हो तो आपकी रैंक फाइव हंड्रेड से ऊपर होगी, बट हर साल की अलग हो सकती है। तो मेनली अगर आप you are हो तो कोशिश करना फिफ्टी प्लस तो लाओ। फिफ्टी प्लस से नीचे को भी एडमिशन मिला है, बट अगर सेफ एरिया में रहना चाहते हो, सेफ एडमिशन पाना चाहते हो तो फिफ्टी प्लस तो चाहिए चाहिए। ई डब्ल्यू एस में अगर आप देखोगे तो वन सिक्स फाइव टू तक गई है सेकेंड राउंड में। फर्स्ट राउंड की बात करें तो वन थ्री सेवन सिक्स थी, that's mean उनके नंबर जो थे वो फोर्टी की लाइन में थे। तो अगर आप ई डब्ल्यू एस हो तो फोर्टी फाइव से ऊपर का एम करो। अगर ओ बी सी हो, ओ बी सी में ई डब्ल्यू एस से कम को मिला है, ओ बी सी भी you are की तरह ही होने लग गया है एम्स में। ओ बी सी में बहुत कंपटीशन है, तो अगर आप ओ बी सी हो तो एम करो कि आप फिफ्टी प्लस स्कोर करो। एंड एस सी हो तो forty five and S T हो तो भी आप फोर्टी प्लस स्कोर करने की सोचो। और इतना मत सोचो कि कम लाएंगे कि हमें इतना ही लाना है, ज़्यादा का सोचोगे तो तब उतने आएंगे। तो अगर you are हो तो आप एट्टी का सोचो और ओ बी सी हो तो सिक्सटी प्लस का सोचो। ऐसा नहीं है कि आप बेसिकली, मैं यहाँ पे कोई कैटेगरी वाइज वो नहीं बोल रही कि आप ये हो तो आप बेसिकली ये करो, बट ये अगर आपको एम करना है कि अगर मेरी कैटेगरी ये है तो मैं कितना लाऊं, बेसिकली अगर जो कैटेगरी में नहीं मानता वो उसको गलत मत लेना मुझे यहाँ पे। बट बेसिकली अगर आपकी कैटेगरी मीन्स आपने कैटेगरी डाली है वहाँ पे कि हाँ मेरी ये कैटेगरी है, मुझे इसके अकॉर्डिंग ही सीट मिलेगी, तो आपको इतने मार्क्स तो लाने लाने हैं। बट अगर आप अच्छी अच्छे से प्रिपेयर कर रखे तो सिक्सटी प्लस ले आओगे तो एम्स दिल्ली तो आराम से मिल जाएगा अगर आप कैटेगरी में भी हो। तो इस बार क्या हुआ था, you are की जो सीट्स थी ना वो जनरल कैटेगरी के लिए रिजर्व नहीं रहती, वो सबके लिए होती है। लाइक अगर ओबीसी के मार्क्स जनरल कैंडिडेट से ज़्यादा आ रखे हैं तो वो सीट ओबीसी को मिल जाएगी। सो जनरल की कोई सीट यहाँ पे तो कोशिश करना जनरल वाले की फिफ्टी से तो अबव ही लाओ। देन आप बात करते हैं कि आपको कौन से सो सब सबसे पहले हम फिजिक्स की बात करते हैं। फिजिक्स में आपको मॉडर्न फिजिक्स सबसे पहले करनी है, देन आपको वेव ऑप्टिक्स करना है, रे ऑप्टिक्स करना है, देन उसके बाद मैग्नेटिज्म वाली यूनिट करना, देन इलेक्ट्रोस्टैटिक। मतलब मेन फोकस आपका ट्वेल्थ पे होना चाहिए, उसके बाद ही इलेवेंथ पे जाना। इलेवेंथ में जाओगे तो सबसे पहले के टी जी, थर्मो प्रॉपर्टीज़ और थर्मोडाइनमिक्स और फ्लूइड मैकेनिक्स कर सकते हो तो वो करना। उसके बाद जो ये चैप्टर है लाइक इसमें से सिर्फ यूनि यूनिट डायमेंशन कर लेना, क्योंकि अभी टाइम बहुत कम है, तो यूनिट डायमेंशन वाले को कर लेना। एंड ये वाली चीज़ अगर आप कर सकते हो तो कर लेना, बट ये छोड़ सकते हो अगर ये नहीं करना चाहते। एंड ये इम्पोर्टेंट है modern physics, then magnetism, then electrostatics and K T G and thermal properties और यूनिट एंड डायमेंशन। तो फिजिक्स में इतना कर लोगे तो हो जाएगा। देन बात करते हैं हम केमिस्ट्री में। केमिस्ट्री में एम्स की केमिस्ट्री सबको हार्ड लगती है, मीन्स फिजिक्स और बायो ईजी लगती है, पर केमिस्ट्री हार्ड लगती है। बट केमिस्ट्री में आपको पहले इनऑर्गेनिक उठानी है, देन आपको फिजिकल उठानी है। इनऑर्गेनिक में आपको एस पी ब्लॉक और D F block and polymer surface, G P I, biomolecule, everyday in life, chemistry in everyday life, ये वाले चैप्टर पहले निपटा लो। लाइक एक वीक में ये वाले चैप्टर निपटा लोगे तो ईजिली इनमें से तो दस पंद्रह नंबर तो इन्हीं से बन जाएंगे। देन फिजिकल पे जाओगे तो electrochemistry, kinematics and atomic structure, ये वाले चैप्टर्स जो है ना इनको अच्छे से लगा लेना, इनसे आपके क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। देन एक चैप्टर आपको इम्पोर्टेंट करना है वो है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, क्योंकि इसी में आपको बहुत से ट्रेंड देखने को मिल जाएंगे। ट्रेंड मीन्स आपको पता चल जाएगा कि आयनाइजेशन इंथैल्पी किधर को जाने पे घटती है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी वगैरह के बारे में पता चल जाएगा। जो एस पी ब्लॉक के क्वेश्चन आएंगे वो ऐसे ही आते हैं, तो आपको हेल्प हो जाएगी उसमें। देन एक चैप्टर जो आपको ईजी अच्छे से करना है वो है केमिकल बॉन्डिंग, अगर आप कर सकते हो तो करना। देन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, केमिकल काइनेटिक्स और एटॉमिक स्ट्रक्चर के क्वेश्चन आप एन सी ई आर टी से भी एन सी ई आर टी से भी प्रैक्टिस कर सकते हो और मेरे को भी टेलीग्राम पे बोल सकते हो कि हमें क्वेश्चन चाहिए तो आप प्रैक्टिस कर सकते हो। देन बात करते हैं, सो अगर आप केमिस्ट्री में इतना करोगे तो आपके twenty five, twenty two, twenty five number बन सकते हैं। अब बात करते हैं बायो की, तो बायो बहुत ईजी माना जाता है एम्स में। तो बायो में आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पे तो मैंने इलेवेंथ करा रही हूँ क्योंकि इलेवेंथ हमें पहले करनी पड़ेगी, क्योंकि बायो ट्वेल्थ की ज़्यादा आती है, तो ट्वेल्थ बाद में करेंगे तो वो याद भी रहेगा ज़्यादा। सो अभी पहले डाइवर्सिटी वाला यूनिट तो आपको करनी करनी है, देन ह्यूमन फिजियोलॉजी और सेल यूनिट, ये तीन यूनिट हैं इलेवेंथ की जो आपको इम्पोर्टेंटली करनी है और कर लेना। Then ecology, biotechnology, genetic, human welfare and human reproduction, इन चैप्टरों को इसी ऑर्डर में करना है क्योंकि इनकी इंपॉर्टेंस एम्स में ऐसे ही है। एनिमल किंगडम और प्लांट फिजियोलॉजी को अगर आप टाइम बचता है तब करना, बट अगर इतने चैप्टर भी कर लिए ना तो आपके ट्वेंटी फाइव नंबर्स तो आ ही जाएंगे।
सो, अभी आपको सिर्फ इतना ही करना है। तो अगर आपको फ्री टेस्ट अवेल करने हैं, लाइक ये फोर्थ वाला टेस्ट था फ्री टेस्ट के सेक्शन में, तो अभी तो दो टेस्ट और बचते हैं। तो अगर आपको फ्री टेस्ट अवेल करना है तो आप इजीली कर सकते हो। वहाँ पे आपको अभी दो टेस्ट और बचे हैं फ्री टेस्ट में। सो अगर आपको फ्री टेस्ट अवेल करना है तो आप telegram channel ज्वाइन करके मुझसे बोल सकते हो कि मुझे टेस्ट देना है फ्री वाले, तो मैं इजीली आपको लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। अभी भी हमसे थर्टी तीस से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो फ्री टेस्ट यूज़ कर रहे हैं। लाइक ट्वेंटी एट तो एक ऐप में है और ट्वेंटी प्लस एक दूसरे ऐप वाले टेस्ट सेक्शन में है। मीन्स टेस्ट टेस्ट जो है आपके बायो के अलग चल रहे हैं और फुल टेस्ट अलग चल रहे हैं, दो सेक्शन में चल रहे हैं। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो कर सकते हो, और अगर आप पेड टेस्ट लेना चाहते हो तो पेड टेस्ट भी मौजूद हैं। मैं कोई ज़बरदस्ती नहीं कर रही कि आपको पेड टेस्ट लेना ही लेना है, बट ये हो जाता है कि पेड टेस्ट लेने से आपकी तरफ ध्यान ज़्यादा जाता है और अगर आप डाउट ज़्यादा पूछते हो तो आपको डाउट का आंसर दे दिया जाता है। तो अगर आपको पेड टेस्ट सीरीज़ भी लेनी है तो आप ले सकते हो, और कोई ज़्यादा पैसे नहीं है, सिर्फ फाइव हंड्रेड है इसकी वैल्यू। हमारा जो कोर्स चल रहा है वहाँ पे आपको कंटेंट में नोट्स, क्वेश्चन प्रैक्टिस और रिवीजन के लिए क्वेश्चन सेट मिलेगा और आपको पी वाई क्यू मिलेंगे जो कि कहीं और नहीं मिल मिल रहे, बट मैं मैंने हैंड रिटन आपके लिए पी वाई क्यू बना रखे हैं टू थाउजेंड वन से लेके टू थाउजेंड थर्टीन तक के और ट्वेंटी ट्वेंटी वन के भी उसमें इंक्लूडेड हैं। और आपको कोर्स में लेक्चर उन्हीं टॉपिक्स पे मिलेगा जो इंपॉर्टेंट हैं, लाइक जो अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे आप इजीली, उनकी मैं आपको लेक्चर दे दे रही हूँ। तो इसका भी इसका प्राइस सिक्स हंड्रेड है। अगर आप इसको ज्वाइन कर लेते हो, इसमें भी टेस्ट सीरीज़ चली रही हैं, साइड बाय साइड टेस्ट होते रहते हैं। जो मैंने अभी आपको आगे डेट सिलेबस और डेट्स दिखाई थी वो इसी कोर्स के रिगार्डिंग थी। सो अगर आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि अभी भी फोर्टी दिन है, फोर्टी दिन में आप इजीली कर सकते हो। सो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो प्लीज़ कर लेना। हमने शुरू में बात की थी कैटेगरी के बारे में कि आप इस कैटेगरी के हो तो इतने नंबर ले आना। तो अभी मेन बात करते हैं कि कैटेगरी सर्टिफिकेट का। कैटेगरी सर्टिफिकेट जो आपका एग्ज़ाम डेट से पहले बना होना चाहिए। सो एग्ज़ाम डेट लाइक जून में है तो आपका मार्च या उससे पहले का बना होना चाहिए। सो अगर जिन्होंने नहीं बना रखा प्लीज़ अप्लाई कर दो। अगर जल्दी आ जाता तो सही है, बट लेट आएगा तो प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि वहाँ पे जो आपका ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट मांगते हैं उसमें सेंट्रल का होना ज़रूरी है और उसमें ये इम्पोर्टेंट हो जाता है कि आपके डेट के बीच में वो रिन्यू हुआ हो। सो अगर कोई और डाउट है तो आप telegram channel ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे मैं आपको पर्सनली मैसेज कर दूँगी। एंड अगर कमेंट सेक्शन में पूछना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। और बहुत से बच्चों को डाउट होगा कि अभी क्वेश्चन सीरीज़ आएगी या नहीं आएगी, तो मैं ट्राई करूँगी बनाने का। अगर मेरे पास टाइम हुआ तो मैं बना दूँगी, क्योंकि हेल्प हो जाएगी तो मेरा कुछ बुरा नहीं होगा इससे।